हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 ब्लैक एसकिन करनाल सेक्रेटी चेक फैल्यूर इस तरह का एरर आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैन इस टार्ट करते होगे तो जहां पर आपकर खानाओ या उप्षेन नहीं औरилась मोज मी आजाना है अदना है से किसी भी मेथट पर आप Performance Mode पर आएंगे तो यहां पर यह सारा ओप्शन आपको दिखने लगजाएगा अब आपको क्या करना है यहां पर डृबल सूति अपों पर आपको क्लिक करने के बाद यह व braces हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर आपको क्लिक करना है किलिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा सबसे पहले आपको क्या करना है इसके ओपर आपको क्लिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से रिपियर होना उसको fix कर देगा इसके बाद आपको क्या करना है सट डाउन के ओपर क्लिक करके आप इसको restart करके चेक कर लिजएगा आपका problem solve हो जाएगा यदि फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है यहाँ पर advance option के ओपर आपको क्लिक करके यहाँ पर आजाना है इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर restart के ओपर आपको क्लिक कर दिना है क्लिक करने के बाद यह safe mode में restart हो जाएगा वहाँ पर एक option आजाएगा यहाँ पर आप देख लिजएगा आपके case में कौन सा button press करने से safe mode में चला जाएगा वैसे ज़्यादा तर case में F7 होता है तो वहाँ पर आप चेक कर लिजएगा आपके case में वहाँ पर क्या लिखा हुआ रहा है safe mode में जानने के लिए वहाँ पर क्या key price करने के लिए बोलता है वो key price करके आप safe mode में चले जाएगा safe mode में जाने के बाद यदि वहाँ पर चला जाता है इसका मतलब आपका problem fix हो जाएगा तो वो चीज आप यहाँ से check कर सकते हैं चलिए अब हम क्या करते हैं यहाँ पर back आ जाते हैं safe mode में जाने के बाद भी आपका problem solve नहीं होते हैं आपको क्या करना यहां पर एक ऑप्शन देख जाएगा अनिस्टॉल अपडेट इसको पर आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद यह विंडो आ जाएगा यहां पर आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा यहां पर लेटेस्ट क्वालेटी अपडेट दिख जाएगा यहां पर आप चेक कर सकते हैं यहां पर जो भी अपडेट होगा इसको अनिस्टॉल करके उसके बाद सिस्टम को रियस्टाट करके आप चेक कर लिजेगा आपका प्रॉलम सॉल्व हो जाएगा यदि फिर भी प्रॉलम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना यहां पर आपको आजा जाएगा तो आपको क्या करना यहां पर आपको सलेट कर लेना है इसके बाद आपको क्या करना यहां पर नेक्स पर किलिक कर देना है इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा अब आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर लोकल डिक्सी दिख जाएगा इसके बाद आपको क करना यहां पर फिनिज़कुम्र पर आपको किलिक करतें इस तरह से क्लिक कर दें इस तरह से ये सिस्टम को रे स्ट्ट होने तक यहां पर ऑपकोवेट करना है झाल झाल रियस्टोर होने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ जाएगा सिस्टम रियस्टोर कम्प्लीट सक्सेस्फूल इस तरह से लिखा हुआ जाएगा अब आप क्या करने यहाँ पर रियस्टार्ट को पर आपको क्लिक कर देने किलिक करते हैं इस तरह से यह restart होना शुरू हो जाएगा restart होने के बाद यहाँ पे भी लिखा हो आ जाएगा system restore complete successful आप आपको क्या करना है यहाँ पे close कर दिने के बाद आपका problem solve हो जाएगा आपके case में फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है वहाँ पे advanced mode पे आपको आना है चलिए मैं वहाँ पे आपको ले जाके दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है यहाने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको टुर्बल सूट के उपर आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा reset this PC इसके उपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा यहाँ पे आपको दो option दिखे जाएगा यहाँ पे आपको दिखेगा keep my file इस option पे आपका जो भी file होगा यानि c drive के अन्दर जो भी file होगा उसको delete नहीं करेगा बांकि जो भी app होगा उसको delete करदेगा जो भी setting होगा उसको delete करदेगा यदि आप यह option select करेंगे तो यहाँ पर remove everything यहाँ पर cdap के अंदर जो भी personal file होगा उसको भी delete कर देगा जो भी app या जो भी setting होगा सब को delete कर देगा तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई एक select कर लिजेगा उसको उपर आप click करके इसको reset करके check कर लिजेगा आपका problem solve हो जाएगा यदि फिर भी आपका problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है यहाँ पर आपको advance mode के उपर आना है यहाँ पर आजएगा यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है टुर्बल सूट के उपर आपको click करना है इसके बाद यहां पर आपको एडवांस उप्शन को उपर आपको क्लिक कर देने हैं अब आपको क्या करना है यहां पर कमांड परोट दिख रहा है इसके उपर आपको क्लिक कर देने हैं क्लिक करते हैं इस तरह से cmd open हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँपे CREP select करने के लिए, जैसा मैं tap करें हूँ, वह सा type की जाएगा, इसके बाद आपको enter करते हैं, इस तरह से CREP select हो जाएगा, इसके बाद आपको क्या करते हैं, यहाँपे diR type करना है, आपको यहाँपे enter करते हैं और साड़ा evenings open哦iga jah मतलब आपके case में c-dab के अंदर window install नहीं है किसी और drive के अंदर window install होगा यानि तो किसी और drive के अंदर यहाँ पे दिखेगा इसलिए आपको यह confirm कर लेना है आप जो drive select करें उस drive के अंदर यह file है या नहीं है तो यह आप select कर लिजएगा माला लिजए आपके case में d-dab के अंदर दिखाते है तो d-dab आपको select करना है e-dab के अंदर दिखाते हैं तो यह चीज़ यहाँ से आप confirm कर लिजएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको टैप कर देने cd, cd tap करने के बाद आपको space देना है जैसा मैंने टैप किया है वैसे टैप करके आप इंटर कर दीजेगा अब आपको यहाँ पे टैप कर देने MD, Space, यहाँ पे File Name डाल देजगा यहाँ पे आप कुछ भी नाम रख सकते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी नाम रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप नाम रख लीजेगा, जैसे मैंने अपने case में backup 10 रखा है, आप अपने case में कुछ भी रख सकते हैं, backup 1, 2, 3, 4 या कोई भी नाम आप रख सकते हैं, इसके बाद आपको क्या करना है, enter कर दिने, अब आपको क्या करना है, enter करते हैं, यहाँ से यह command run हो जाएगा, run होने के बाद यहाँ पे यह copy हो जाएगा, अब आपको यहाँ पे tap करते हैं, cd space reg bac के, इस तरह से tap की जाएगा, इसके बाद आपको enter कर देने, अब आपको यहाँ पे tap कर देने, dir इस तरह से tap की जाएगा, इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है इंटर करते हैं यहाँ से यह कमांड आ जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ पे A tap करना है यहाँ पे A tap कि जाएगा इसके बाद यहाँ पे आपको enter करते हैं यह सारा copy हो जाएगा यह सारा process successful होने के बाद आपको क्या करना है इस window को यहाँ से close करते हैं close करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे continue के ओपर आपको click करते किलिक करते हैं इस तरह से आपका विंडो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा तो इस तरह से आपका विंडो स्टार्ट हो जाएगा आपको मैं 4-5 प्रोसेस बताया हूँ किसी एक प्रोसेस से इस एरर को आप फिक्स कर सकते हैं और प्लीज गये चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू